Lord Hardinge द्वितीय, जिनका कार्यकाल 1910 से 1916 तक था। लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय काल 1910 से 16। इसके समय में जॉर्ज पंचम भारत आए थे और दिल्ली दरबार का आयोजन हुआ था। दिल्ली दरबार का जो आयोजन हुआ था 12 दिसंबर 1911 को हुआ था। 12 दिसंबर 1911 को दिल्ली दरबार का आयोजन हुआ था। बंगाल विभाजन उसमें रद्द कर दिया गया था और भारत की राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली हस्तांतरित करने की घोषणा की गई। हालांकि घोषणा हुआ था ग्यारह में, लेकिन राजधानी बनी थी 1912 में। दिल्ली राजधानी बनी थी 1912 में। तेईस दिसंबर 1912 को लॉर्ड हार्डिंग पर दिल्ली में बम फेंका गया। इस कांड में भाई बाल मुकुंद को फांसी हुई। प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत हुआ था लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के समय में 28 जुलाई 1914 को। फिरोज शाह मेहता ने बॉम्बे क्रॉनिकल एवं गणेश शंकर विद्यार्थी ने प्रताप का प्रकाशन किया था और 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का कुलाधिपति लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय को नियुक्त किया गया था 1916 में।